परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बताऊंगा कि इस Colorless line आने का मतलब क्या होता है। ये आपके साथ परेशानी नहीं है, बहुत बार लोगों के साथ भी ऐसा होता है। होता ये है कि जब कोई pregnancy की जांच करने के लिए टेस्ट कार्ड का यूज़ करता है तो अगर आप लोग इन टेस्ट कार्ड को ध्यान से देखेंगे तो कंट्रोल लाइन दिखाई देती है और टी लाइन दिखाई देती है। अब आपके केस में क्या हो रहा है कि ये जो कंट्रोल लाइन है ये तो आपको डार्क गुलाबी कलर की, गाढ़ी गुलाबी कलर की दिख रही है, ठीक है, लेकिन ये जो टेस्ट लाइन है, टी वाली लाइन है, ये आपको Colorless दिखाई दे रही है, मतलब रंगहीन दिखाई दे रही है, सफ़ेद कलर में या फिर स्लेटी कलर में आपको दिखाई दे रही होगी। जब कोई व्यक्ति ऐसा कोई रिजल्ट देखता है तो उसको बहुत परेशानी होती है। फिर लोगों को लगता है कि इसका मतलब क्या समझे हम लोग, क्या इसका मतलब pregnancy है या pregnancy नहीं है, या फिर ये किसी अलग टाइप की बीमारी को दर्शा रहा है। इन सभी बातों को कि इस लाइन के आने का मतलब क्या है वो हम लोग ब्रीफली इस video में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को बिना किसी देरी के। तो गाइस देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमेशा आपको ब्रांडेड टेस्ट कार्ड का यूज़ करना है, जैसे कि प्रेगा न्यूज़, प्रेगा कैम, आई कैन. अगर ऐसे टेस्ट कार्ड का यूज़ करेंगे तो आपको सही रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। अब ऐसे जो ये टेस्ट कार्ड हैं ये pregnancy हार्मोन को पता लगाने का काम करते हैं, जिसे हम लोग बीटा एच सी जी हार्मोन बोलते हैं। होता ये है कि जब बच्चा बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट होता है तो इस हार्मोन को बनाता है, जिसे हम लोग बीटा एच सी जी बोलते हैं। फिर कुछ समय के बाद ये जो हार्मोन है ये पेशाब से, यूरिन से शरीर से बाहर निकलता है। जब आपके पीरियड्स मिस होते हैं या फिर आपको pregnancy के साइन और सिम्टम्स महसूस होते हैं, और जब आप लोग pregnancy की जांच करते हैं तो आपको अगर pregnancy test कार्ड में दो लाइन दिखाई देती है तो pregnancy test पॉजिटिव होता है, मतलब pregnancy होती है। अगर आपको pregnancy test कार्ड में एक लाइन दिखाई देती है तो इसका मतलब pregnancy नहीं है, जो टेस्ट रिजल्ट है वो नेगेटिव होता है। इसके अलावा अगर pregnancy test कार्ड में कंट्रोल लाइन डार्क और टेस्ट लाइन आपको हल्की पिंक कलर की दिखाई देती है तो इस video में मैंने आपको अच्छे से समझाया था कि इस लाइन के आने का मतलब क्या होता है। लेकिन अब एक और सिचुएशन आ रही है कि आपको कंट्रोल लाइन तो डार्क पिंक कलर की दिखाई देती है, लेकिन जो टेस्ट लाइन है वो आपको Colorless दिखाई दे रही है, मतलब रंगीन दिखाई दे रही है।
और इस लाइन आने के कुछ मुख्य कारण हैं, एक एक करके हम लोग डिस्कस कर। तो देखिए, जो पहला मुख्य कारण है वो ये है कि अगर आप लोग एक लोकल ब्रांड टेस्ट कार्ड का यूज़ करते हैं या टेस्ट कार्ड अगर एक्सपायर है या फिर आपने टेस्ट कार्ड को खोला और रख दिया और कुछ टाइम के बाद अगर आप लोग इस टेस्ट कार्ड का यूज़ करते हैं या फिर आपने इस टेस्ट कार्ड को फ्रिज में रखा है या फिर आपने इस टेस्ट कार्ड को डायरेक्ट सनलाइट में, धूप में रख दिया, या फिर अगर रूम का टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा का होगा तो ये टेस्ट कार्ड ख़राब हो जाते हैं। और ऐसी सिचुएशन में अगर आप लोग इस टेस्ट कार्ड से pregnancy की जांच करते हो तो आपको कुछ ऐसा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसका मतलब pregnancy नहीं होता है। दूसरा कारण है evaporation line, मतलब आपने pregnancy की जांच करने के लिए इन टेस्ट कार्ड का यूज़ किया, यूरिन की तीन से पाँच बूंदें भी डाल दी, सारी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करी, लेकिन आपने रिजल्ट को बिना देखे ही टेस्ट कार्ड को रख दिया। अब दो तीन घंटे के बाद आकर जब आप लोग दोबारा इस टेस्ट कार्ड को देखते हैं तो इस टेस्ट कार्ड पर आपको एक ग्रे कलर की, वाइट कलर की एक Colorless line देखने को मिलती है। इसे हम लोग evaporation line बोलते हैं। इसका मतलब ये है कि जो यूरिन की बूंदें आप लोगों ने डाली, ये यूरिन की बूंदें भाप बनकर उड़ गई और पीछे अपने इस लाइन को छोड़ दिया, जिसे आप लोग Colorless line बोलते हैं या फिर Ranghin line बोलते हैं। इस लाइन के दिखने का मतलब भी pregnancy नहीं होता है। अगर आप लोग इस टेस्ट कार्ड की इंस्ट्रक्शन को केयरफुली फॉलो करेंगे तो कंपनी बोलती है कि जो टेस्ट रिजल्ट है वो पाँच मिनट के अंदर अंदर ही आपको एक वैलिड रिजल्ट देता है। पाँच मिनट के बाद इस टेस्ट कार्ड को आपको फेंक देना चाहिए, ठीक है। और मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग अगर आपको pregnancy test कार्ड में तीन मिनट के अंदर अंदर ही दोनों लाइन दिखती हैं जो कि पिंक कलर की होनी चाहिए, तो आपका जो टेस्ट रिजल्ट है वो पॉजिटिव माना जाता है। तो evaporation line दिखने का मतलब pregnancy नहीं होता है। अगला कारण है होम रेमेडीज़, मतलब कभी-कभी ऐसा होता है कि लड़कियों को या महिलाओं को जब पीरियड्स नहीं आते हैं तो वो डॉक्टर से कंसल्ट नहीं करते, घर पर ही वो कुछ घरेलू उपाय करते हैं। उसमें वो गर्म चीज़ों को खाते हैं, काढ़ा बनाकर पीते हैं, या फिर कोई आप लोग जड़ी बूटी ले रहे हो या कोई आयुर्वेदिक दवाई ले रहे हो, तो इससे क्या होता है, यूरिन एसिडिक हो जाता है, ठीक है। अब एसिडिक यूरिन के कारण आपको pregnancy test कार्ड में एक Colorless line देखने को मिलती है, इसका मतलब भी pregnancy नहीं होता। अगला कारण है कि अगर आपके शरीर में डिहाइड्रेशन है, आप पानी कम पीते हैं या फिर आपके यूरिन में प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा है, या तो आप प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले रहे हो, जो महिलाएं जिम जाती हैं अगर वो प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले रहे हैं, या फिर दवाइयों के रूप में अगर आप लोग प्रोटीन सप्लीमेंट्स ले रहे हो, या फिर आयुर्वेदिक दवाइयाँ ले रहे हो, या फिर किसी बीमारी के कारण आप लोग अलग से कोई दवाई ले रहे हैं, या एंटीबायोटिक्स दवाइयाँ हो गई, तो इन दवाइयों के कारण भी आपको एक Colorless line देखने को मिलती है। इस लाइन का मतलब भी pregnancy नहीं होता है। अगला कारण है कि अगर प्राइवेट पार्ट में किसी टाइप का इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे वाइट डिस्चार्ज की समस्या रहती है जिसे हम लोग लुकोरिया बोलते हैं, तो भी आपको pregnancy test कार्ड में एक Colorless line देखने को मिल सकती है। अगला कारण है कि मान लो आपका रिलेशन हुआ और आप रिलेशन बनाने के तीन चार घंटे के बाद अगर pregnancy test करेंगे तो भी आपको Colorless line देखने को मिलती है, क्योंकि यूरिन के साथ अगर स्पर्म मिल जाता है, जिसे हम लोग वीर्य बोलते हैं, अगर वो मिल जाता है तो इसके कारण भी आपको pregnancy test कार्ड में Colorless line देखने को मिलती है। अगला कारण है कि अगर आपको किडनी डिजीज़ है या फिर गुर्दे में पथरी है, किडनी स्टोन है, तो इस वजह से आपके यूरिन में white blood cell, red blood cell या पस सेल आते हैं, जिसके कारण आपको एक Colorless line देखने को मिलती है जब आप लोग pregnancy की जांच करने के लिए pregnancy test कार्ड का यूज़ करते हैं। तो ये कुछ मुख्य कारण थे जिसके कारण आपको एक Colorless line देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि Colorless line आने का मतलब चाहे वो वाइट कलर की लाइन हो या ग्रे कलर की लाइन हो, इसका मतलब pregnancy नहीं होता है। अगर आपको गुलाबी कलर की लाइन देखने को मिलती है तो उसका मतलब pregnancy हो सकता है। बाकी सभी बातें मैंने इस video में अच्छे से डिस्कस करी हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि डाउट्स क्लियर ही नहीं होते हैं, तो ऐसे में आप लोग pregnancy को पता करने के लिए सबसे बड़ा टेस्ट, जिसे हम लोग serum beta HCG blood test बोलते हैं, वो करवा सकते हो। इसमें आपको ब्लड का सैंपल देना होता है, जो रिपोर्ट है वो बहत्तर घंटे के अंदर अंदर आती है, जिससे आपको pregnancy का हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ जो लोग ब्लड टेस्ट नहीं करवा सकते हैं वो एक अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं। अल्ट्रासाउंड का नाम है पेल्विक सोनोग्राफी या अल्ट्रासाउंड। इससे भी आप लोग अपनी pregnancy का कंफर्मेशन कर सकते हैं। स्टिल अगर आपको किसी बात को लेकर डाउट है तो कमेंट करके आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, या फिर अगर आपको पर्सनली मुझसे ही बात करनी है तो आप लोग व्हाट्सएप पर कंसल्टेशन बुक करके मुझसे भी आप लोग डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस video में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.